अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ मटन निहारी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। मटन निहारी की रेसिपी बनने के लिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन ये बनती बहुत ही डिलीशियस और बहुत टेस्टी बनती है। और इसके लिए मैंने आज एक ख़ास तौर से गरम मसाले का इस्तेमाल किया है। ये ब्रांड का नाम है D M M delicious masala, homemade nihari masala है। इनके मसाले बहुत अच्छे होते हैं, तो आज मैं इसी का इस्तेमाल करूँगी। ये मसाला डालने के बाद आपको सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट लगेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, रेड चिली पाउडर, नमक और काली मिर्च का पाउडर लिया है थोड़े से स्पाइसेस के लिए। तो यहाँ पे मैंने ऑयल रख दिया था फ्राइंग के लिए। तो यहाँ पर हम अनियन को फ्राई करेंगे। हमें अनियन जो है वो थोड़ा सा ब्राउन कर लेना है। तो हम इसे अच्छी तरह से चला लेंगे और इस तरह से इसे ब्राउन कर लेंगे और थोड़ा सा इसमें से निकाल देंगे। ये बाद में हम गार्निशिंग के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर जो mutton है उसका इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। mutton इसमें ऐड करेंगे, जो फ्राई अनियन है उसी के सारे साथ ही हमें अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेना है, यानी तीन से चार मिनट इसे पका लेना है। तीन से चार मिनट के बाद आप जब इसे अच्छी तरह से कुक करोगे तो ये इस तरह से हो जाएगा। तो हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जो है वो ऐड करेंगे और अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद हम इसे अच्छी तरह से चला लेंगे, यानी एक से दो मिनट और सौटे कर लेंगे इसे। और ये जो पाउडर मसाले थे हम सारे ऐड कर देंगे इसमें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे एक से दो मिनट के लिए। जब सारे मसाले अच्छे से ब्लेंड हो जाएंगे इस तरह से, तो हम हमारा जो निहारी मसाला है वो इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने टू टीस्पून के करीब निहारी मसाला ऐड किया है और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने बोला ना, जैसे अगर आप ये मसाला डालोगे तो इसके बाद आपको इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। साथ ही में मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। तीन से चार कप हम पानी ऐड करेंगे और इसे बंद के बंद करके पकाएंगे, मीन्स ढक के पकाएंगे फोर्टी टू फिफ्टी मिनट्स के लिए, क्योंकि हम इसमें प्रेशर कुकर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। तो जब हमारा mutton अच्छी तरह से कुक हो जाएगा, ये देखिए अच्छी तरह से mutton अभी पूरी तरह से कुक हो चुका है। तो यहाँ पर ये जो आपको ऑयल दिख रहा है सरफेस पे, हम थोड़े से ऑयल जो है वो निकाल देंगे और इसे निकाल के हम साइड में रख देंगे। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे, मैं आपको रेसिपी में आगे बताऊंगी। यहाँ पर मैंने हाफ़ कप आटा ले लिया है, जो गेहूं का आटा होता है, और इसमें हम एक कप पानी डालेंगे, लेकिन हम धीरे-धीरे पानी इसमें ऐड करेंगे ताकि कोई भी गुठलियाँ वगैरह ना बन जाए। लम्स फ्री हम इसे करेंगे। तो इस तरह से इसकी एक स्लरी बना देंगे, हम बना के रेडी कर लेंगे। और अभी हमारा जो ग्रेवी है उसमें ऐड कर देंगे। आप इसकी जगह जो मैदा होता है उसे भी इसी तरह से इस्तेमाल कर सकते हो।
ये डालने के बाद जो ग्रेवी है वो हमारी थोड़ी सी थिक सी हो जाएगी, लेकिन जो ऑयल था वो सारा हट गया, आप देख सकते हो। तो वो जो ऑयल हमने साइड में निकाल के रखा था, हम बाद में इसमें इस्तेमाल करेंगे ऊपर से। तो ये जो इसे मैंने 15 से 20 मिनट और कुक कर लिया है। तो अभी जो हमारी निहारी है वो रेडी हो गई है। तो अभी हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कि कितने कम टाइम में हमारी निहारी रेडी हो गई है बन के। ये देखिए, वाह। और ये जो ऑयल है हमने साइड में रखा था, ये ऊपर से ऐड कर देंगे। तो इससे निहारी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.